नमस्कार आप देख रहे हैं ऐसा क्यों और मैं हूँ आपके साथ नेहा सर्वेश शुक्ला भारत हमेशा से ही संत महात्माओं की भूमी रहा है यहां संसकारों को सबसे जादा एहमियत दी जाती है और हमारी संस्कृती में होने वाले इन 16 संसकारों को बहुत महत्माओं माना गया है इन्हें संसकारों में से एक है जनेव संसकार क्या आप जानते हैं? इस परंपरा का सिर्फ धार्मिक लिहाद से ही नहीं बलकि वेज्ञानिक लिहाद से भी बहुत महतु है आईए जानते हैं आखिर हिंदू धर्में जनेव धरन करना क्यों जरूरी है? संसकर्ट भाषा में जनेव को यग्यो पवीत कहा जाता है ये सूत से बना पवित्र धागा होता है जिसे बाएं कंधे के ओपर से दाई भुजा के नीचे तक पहना जाता है ये केबल धर्माक्या ही नहीं बलकि आरोग्य का पोशक भी है साधरन भाषा में जनेव एक ऐसी परमपरा है जिसके बाद ही कोई भी पुरुष परमपरिक तौर से पूजा या धार्मिक कामों में भाग ले सकता है प्राचीन काल में जनेव पहनने के बाद ही बालब को सिक्षा प्राप्त करने का आधिकार मिलता था जनियु में मुख्य रूप से तीन सूत्र होते हैं, हर सूत्र में तीन धागे होते हैं पहला धागा इसमें उपस्तित तीन सूत्र, तिर्मूर्ती, ब्रह्मा, विश्णू और महेश के प्रतीक होते हैं दूसरा धागा देवरिण, पितररिण और रिशीरिण को दर्शाता है और तीसरा ये सत्व, रज और तम का रूप है चोथा ये गायतरी मंत्र के तीन चरणों को बताता है पांचवा ये तीन आश्रमों का प्रतीक है सन्यास आश्रम में यग्योपवीत को उतार दिया जाता है यग्योपवीत की लंबाई 96 अंगुल होती है इसका अभिप्राई ये है कि जनेव धरन करने वाले को 64 कलाओं और 32 विधाओं को सीखने का प्रयास करना चाहिए इसके अलावा हिंदू धर्म के अनुसार जनेव के तीन भागों में तीन देवियां क्रमशय, पारवती, लक्ष्मी और सरस्वती विराजबान है हिंदू धर्म में माना जाता है कि इसे धारन करने से मनुष्र के विचार, शब्द, कामों में निर्मलता आ जाती है साथ ही ये ब्रहमचारी जीवन का नित्रत्व भी प्रधान करता है, साथ ही ये किसी बालक के सिक्षा से भी सम्बंद रखता है इसके अलावा बैज्ञानिक रूप से जनेव धरन करने के कही लाब है भार्विक रूप से नित्य कर्म से पहले जनिव को कानों पर कस कर दो बार लपेट ना अनिवार है दरसल ऐसा करने से कान की पीछे की दो नसे जिनका सम्बंद पेट की आतों से होता है आतों पर दबाव डाल कर उनको पूरा खोल देती है जिससे कब्ज की समस्या नहीं होती और शरीर स्वस्त रहता है जनिव उसके वेग को रोक देता है जिससे कब्ज, एसिडिटी, पेट से सम्बंदित रोक, ब्लट प्रिशर, हार्ट डिजीज सहित अन्य संक्रमन नहीं होते जनिव पहलने वाला व्यक्ति नियमों में बंधा होता है वो नित्य कर्म के बाद अपनी जनिव उतार नहीं सकता जब तक वो हाथ पैर धोकर कुल्ला ना कर ले ये सफाई उसे दात, मू, पेट के रोकों सहित जीवानों से बचाती है जनिव का सबसे ज्यादा लाब हार्ट पेशेंट्स को मिलता है तो देखा आपने कैसे हमारी परंपराओं का सिर्फ धार्मिक लिहास से ही नहीं बलकि वैज्यानिक लिहास से भी बेहद महत्व है आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलेंगे एक नए रहसे के साथ तब तक के लिए दीजे जाज़त, नमस्कार के लिए दीजे जाज़त, नमस्कार